Karan Johar and Imran Khan. एक टाइम था जब karanjohar एंड imrankhan बहुत ही क्लोज थे एक दूसरे के एंड दोनों साथ में बहुत काम भी करते थे। imrankhan को इनवाइट भी किया था karanjohar ने अपने कॉफ़ी विद करण के एपिसोड में, वो भी रणबीर कपूर के साथ। एंड आज का डेट ऐसा है जब imrankhan फिल्मों से तो गायब हैं ही, बट 2013 में एक टाइम ऐसा था जब karanjohar ने खुद imrankhan को dharmaproductions से बाहर कर दिया और उनको बोल दिया कि फ्यूचर में वो imrankhan के साथ कभी काम नहीं करेंगे। तो बात एक्चुअली you know कुछ टाइम पुरानी है, सात आठ सात आठ साल हो चुके हैं इस बात को, बट हम लोग थोड़ा पीछे चलते हैं। जब imrankhan का डेब्यू हुआ था, उनकी जो फर्स्ट फिल्म थी जेनेलिया डिसूजा के साथ, जाने तू या जाने ना, वो बहुत बड़ी हिट हुई। वो एक अनएक्सपेक्टेड हिट थी, एक सेमी हिट थी। सेमी हिट मीन्स वो फिल्म है जिनकी प्रमोशन ज़्यादा नहीं हुई है, लोग उनके बारे में जानते नहीं हैं, बट फिर भी वो फिल्म अच्छी हो जाती है, हिट हो जाती है। तो जाने तू या जाने ना एक सेमी हिट फिल्म थी, लोगों की एक्सपेक्टेशन ज़्यादा नहीं थी एंड फिल्म हिट हो गई एंड imrankhan को बहुत ज़्यादा पसंद किया गया। उस उस रोल में एक डिफरेंट काइंड की स्टोरी भी थी। एंड उसके तुरंत बाद एक फिल्म आई थी किडनैप। फिल्म इतनी ज़्यादा चली नहीं, बट उस, उसकी भी एक नीश ऑडियंस बन गई थी डीवीडी सेल्स के थ्रू। एंड then एक फिल्म आई थी लक, जिसमें श्रुति हसन, संजय दत्त एंड डैनी डेन्जोंगपा भी थे। वो फिल्म भी चली नहीं, लेकिन उस फिल्म में भी imrankhan के काम को पसंद किया गया था एंड वो फिल्म भी जब सैटेलाइट पे आई और डीवीडी सेल्स के थ्रू, उस फिल्म को भी लोगों ने बहुत पसंद किया। uh, उसके बाद हुआ एक्चुअली ये कि क्योंकि imrankhan आमिर खान के भांजे हैं, तो एक पार्टी में karanjohar और imrankhan मिले। उन लोगों ने एक दूसरे से बातें की एंड karanjohar को इमरान का एटीट्यूड बहुत अच्छा लगा एंड करण ने इमरान को बहुत पसंद भी किया था जाने तू ये जाने ना में। तो करण ने इमरान को अपने ऑफिस में बुलाया, उनके साथ फ्यूचर प्रोजेक्ट्स डिस्कस किए एंड इमरान को तीन फिल्म के कॉन्ट्रैक्ट के लिए साइन किया dharmaproductions में। uh, उस टाइम पे karanjohar U T V motion pictures के साथ को प्रोड्यूस करते थे अपनी फिल्म्स को एंड यू टी वी के फाउंडर थे रॉनी स्क्रूवाला एंड सिद्धार्थ रॉय कपूर। तो सिद्धार्थ रॉय कपूर, रॉनी स्क्रूवाला और karanjohar की प्रेजेंस में तीन फिल्मों का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया imrankhan ने और फर्स्ट फिल्म थी आई हेट लव स्टोरीज, दो हज़ार दस में रिलीज़ हुई। फिल्म रिलीज़ हुई, फिल्म हिट बिल्कुल भी नहीं हुई, जबकि फिल्म में बहुत पैसे लगाए गए थे, फिल्म को बहुत हाई लेवल पे शूट भी किया गया था, फिल्म में सोनम कपूर भी थी, फिल्म के गाने भी अच्छे थे, हिट भी हुए थे फिल्म के गाने, विशाल शेखर का म्यूज़िक था, बट फिल्म्स को यूथ ने पसंद नहीं किया, यूथ टारगेटेड फिल्म थी। एंड उसी टाइम पे कॉफ़ी विद करण सीज़न थ्री में करण ने imrankhan को भी बुलाया था रणबीर कपूर के साथ एंड करण ने प्रॉपरली उस एपिसोड में बिल्ड किया था कि रणबीर कपूर का अगर कोई राइवल है इस पॉइंट पे तो वो imrankhan है। एंड आप लोग जानते होंगे कॉफ़ी विद करण में जब भी you know जैसे रणबीर या रणवीर भी आए हैं तो आलिया और परिणीति भी आई हैं, तो बेसिकली जोड़ियाँ करण ऐसे ही बनाता है कि you know या तो राइवल्स हों या तो you know future में जा कर के एक दूसरे के कॉम्पिटिटर्स हों। तो 2010 में जो थर्ड सीज़न आया था उसमें रणबीर और इमरान को बुलाया गया था एंड उसमें भी अगर आप एपिसोड देखोगे तो उसमें भी करण ने इमरान की बहुत तारीफ़ की थी, रणबीर ने भी इमरान की बहुत तारीफ़ की थी एंड प्रॉपरली करण ने बिल किया था कि Imran is going to be the next star and he is going to compete with Ranbir Kapoor. And Ranbir ने एक टॉन्ट भी हल्का सा करण को किया था कि करण ने तीन फिल्मों के लिए इमरान को साइन किया है एंड रणबीर के साथ सिर्फ एक ही फिल्म की थी। खैर उसके बाद सेकेंड फिल्म आई शकुन बत्रा की, उस फिल्म का नाम था एक मैं और एक तू। उस फिल्म से भी karanjohar को imrankhan को बहुत उम्मीदें थीं। फिल्म थोड़ी सी एलीट ऑडियंस के लिए टारगेट की गई थी एंड फिल्म रिलीज़ हुई। फिल्म के गाने गाना एक हिट हुआ था aunty ji get up and dance. उसके अलावा वो फिल्म भी लोगों को पसंद नहीं आई, ऑडियंस को भी पसंद नहीं आई, सैटेलाइट पे तो आती ही नहीं है एंड डीवीडी सेल्स भी फिल्म के अच्छे नहीं हुए। तो इस हिसाब से दो films back to back flop हो चुकी थी धर्मा और imrankhan की, dharmaproductions एंड imrankhan के कोलैबोरेशंस की। uh, उसके बाद करण ने डायरेक्टली थर्ड फिल्म जो पुनीत मल्होत्रा की ही थी, जो जिन्होंने first film I hate love stories direct की थी, उन्होंने फिर से थर्ड फिल्म uh, अपनी जो करण dharmaproductions की थी गोरी तेरे प्यार में, उसमें भी imrankhan को साइन किया एंड इस बार मेक श्योर किया कि करीना के साथ उनकी जोड़ी को रिपीट किया जाए एंड उनको you know जो प्यार किया तो डरना क्या टाइप की you know background में सेटअप किया जाए कि एक हीरो हीरोइन को चेस करते हुए गांव में आता है एंड गांव में प्रॉब्लम सॉल्व करता है एंड you know लड़की को जीत के जाता है। तो उस काइंड ऑफ रोल में imrankhan को प्रोजेक्ट करने की कोशिश की गई थी एंड वो फिल्म भी 2013 में रिलीज़ हुई। उस फिल्म का भी एक गाना काइंड ऑफ हिट हुआ, गाने का नाम था टू, बट वो फिल्म भी फ्लॉप हो गई। तो इस हिसाब से karanjohar और imrankhan का जो तीनों कोलैबोरेशन था, आई हेट लव स्टोरीज, एक मैं और एक तू एंड गोरी तेरे प्यार में, तीनों फिल्म्स में ठीक ठाक एक्ट्रेसेस थी, ठीक ठाक डायरेक्टर्स थे, फिल्म का प्रोडक्शन वैल्यू भी हाई था, फिल्म की स्क्रिप्ट भी यूथ ऑडियंस को टारगेट करके लिखी गई थी, बट फिल्म औंधे मुंह गिर पड़ी बॉक्स ऑफिस पे एंड करण को ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। अब करण ने इमरान को अवॉइड करना शुरू कर दिया एंड मीडिया में जितनी रिपोर्ट्स आई हैं उसके हिसाब से हुआ कुछ यूँ था कि एक सर्टन पार्टी में करण वॉज ड्रंक एंड उन्होंने imrankhan को जाकर के बहुत अब्यूज़ किया सबके सामने एंड उनको बोला कि तू एक्टर है ही नहीं, तू एक्टर बन ही नहीं सकता एंड you know तूने मेरे साथ तीन तीन फिल्में की dharmaproductions में, इतने मौके किसी को नहीं मिलते हैं, तीन साल में तीन फिल्में तुझको दी हैं एंड you know तूने मेरी फिल्म फ्लॉप करा दी एंड दोनों में बहुत कहा सुनी हुई। uh, बात यहाँ तक बढ़ गई कि अगले दिन imrankhan गोरी तेरे प्यार में जो फीस imrankhan ने ली थी karanjohar से, वो फीस उसका जो चेक था वो karanjohar को लौटाने के लिए dharmaproductions के ऑफिस भी गए एंड karanjohar ने वो चेक तो वापस नहीं लिया imrankhan से, बट करण ने imrankhan को बोल दिया कि फ्यूचर में धर्मा के साथ आप किसी भी प्रोजेक्ट में काम नहीं करोगे और फ्यूचर में हम कभी भी कोलैबोरेट नहीं करेंगे।
एंड उसके बाद तो हम सब जानते हैं 2013 के बाद इक्का दुक्का फ़िल्म और की imrankhan ने एक फ़िल्म की थी once upon a time in Mumbai दोबारा अक्षय कुमार के साथ, एंड एक फ़िल्म उन्होंने की कंगना रनौत के साथ। दोनों फिल्म्स नहीं चली एंड उसके बाद से तो imrankhan यहाँ से गायब ही हैं। बट एक समय था जब karanjohar ने imrankhan को बिल किया था कि he is going to compete with Ranbir Kapoor for the title of the next superstar, and आज के डेट में imrankhan गायब है इंडस्ट्री से।